तो आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि thromboplastin is released by damage, यानी कि जो थ्रोम्बोप्लास्टिन होता है वो कौन से बॉडी को, माने कौन से पार्ट्स को डैमेज होने के बाद से रिलीज होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना। जो यहाँ पे ऑप्शन है, ए है टिश्यू, बी है प्लेटलेट, सी है ए और बी यानी कि दोनों हो सकता है, या डी है नो, यानी कि इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं हो सकता है। तो एक बार और आपको मैं क्लियर बता दूं, थ्रोम्बोप्लास्टिन नाम का जो एक प्रोटीन होता है वो हमारे शरीर में कौन से ऐसे पार्ट्स है या अंग है उसके डैमेज होने के बाद से रिलीज होता है। तो आपको क्या करना है, इसका आंसर नीचे comment बॉक्स में देना है, और आप चाहे तो आप किसी की सहायता भी ले सकते हो, लेकिन comment बॉक्स में नीचे comment करके बताना कि ऑप्शन कौन सा सही होगा इसमें से, ए होगा या बी होगा या ए बी यानी कि दोनों होगा या डी होगा। और इसका जो आंसर होगा आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा, या इस वीडियो के comment बॉक्स में मैं डाल दूँगा कि इसका एक्चुअली जो इसका आंसर होता है वो आंसर क्या हो सकता है। क्योंकि ऐसे जो आंसर क्वेश्चन होते हैं ये आपको प्रीवियस एग्जाम में भी पूछा जाता है, एनुअल एग्जाम में भी पूछा जाता है, खासकर डीएमएलटी और या लैब टेक्नीशियन के लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है कि ऐसे नॉलेज अपने पास रखा जाए। तो इसका आप लोग आंसर दीजिए और मुझे comment करके बताइए, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर आपको बताता हूँ, या इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसका आंसर मैं डाल करके रख देता हूँ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑन कर देना।